नमस्कार, मैं भाषा और आप देख रहे हैं NewsClick पर खोज खबर कार्यक्रम। खबर की खोज, सच की पड़ताल, जनपक्ष नजरिया, बेखौफ बेबाक, सत्ता का झूठ बेनकाब। आग में तपी पत्रकारिता दागती है सवाल दर सवाल। नया भारत नया विधान, और इस नए भारत नए विधान ने देश के संविधान और कानून व्यवस्था को गहरी चुनौती दे रखी है। नए भारत बनाने का ऐलान करने वाले प्रधानमंत्री narendra modi और उनकी सरकार तो एक के बाद एक कमाल ही की जा रही है। अब देखिए ना, पहले जिन नेताओं को, जिन पॉलिटिकल पार्टी के लीडर्स को भाजपा भ्रष्ट बताती थी, उनके खिलाफ आंदोलन करती थी, जैसे ही वे भाजपा में शामिल होते थे उन्हें क्लीन चिट मिल जाती थी और भाजपा को इसलिए राजनीति का washing machine भी कहने लगे थे लोग। अब मामला उससे आगे बढ़ गया है। अब हाल ये है कि जो कंपनियां, जो फर्म ब्लैक लिस्टेड है, जिन्हें देश की सरकारों ने ब्लैक लिस्टेड किया, जिनके खिलाफ ये तमाम तथ्य सामने आए कि वे भ्रष्टाचार में, घूस में गंभीर रूप से शामिल हैं, उनके ऊपर आरोप लगे, उन्हें प्रतिबंधित किया गया, उन्हें मोदी सरकार एक ही साथ क्लीन चिट दे देती है, बिना कोई जवाबदेही, बिना कोई जांच, बिना यह बताए कि इन्हें अगर हम आज क्लीन मान रहे हैं तो क्यों। जिस तरह से इटली की फिनमिका कंपनी पर जो प्रतिबंध हटाया गया, जो बैन हटाया गया, वह बहुत गंभीर सवाल उठाता है और कहीं ना कहीं इससे ऐसा लगता है कि अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी मोदी सरकार वही सब कुछ कर रही है जो देश में करती रही है। अब सवाल ये है, और यह सवाल पूछा जाना ही चाहिए, लोग पूछ ही रहे हैं कि जिस तरह से इटली की इस ब्लैकलिस्टेड फर्म को बिल्कुल हरी झंडी दी गई है, कहा गया है कि कुछ उसके साथ रिजर्वेशंस रखे गए हैं, इसका क्या सीधा सीधा ताल्लुक रोम में 29 अक्टूबर को जब G20 की जो मीटिंग चल रही थी, वहां प्रधानमंत्री narendra modi की इटली के प्रधानमंत्री मारियो दरावी से जो मुलाकात हुई, क्या इसका रिश्ता उससे है? क्योंकि इटली सरकार लंबे समय से कोशिश कर रही थी कि इस ब्लैक लिस्टेड फर्म को हरी झंडी दी जाए, इसको सौदा करने की छूट मिले। यहां पर हम आपको बताना चाहेंगे, इटली की अगुस्ता VVIP हेलिकॉप्टर खरीद घोटाले में जब पूरा का पूरा मामला सामने आया था, रिश्वत का मामला पकड़ा गया था, जिसे उस समय भाजपा ने बहुत तूल दिया था। उस समय मनमोहन सिंह सरकार थी, कांग्रेस की सरकार देश में थी। उस समय इस कंपनी को, इस फर्म को ब्लैकलिस्ट किया गया था। ब्लैकलिस्ट करने का मतलब यह है कि इसके बारे में जो खबरें हैं भारत सरकार के पास, उसमें भारत सरकार इसे प्राइमा फेसी, बुनियादी तौर पर दोषी पाती है और इसके साथ कोई भी कारोबार करने के लिए मनाही हो जाती है। यहां हम आपको बता दें कि हम बात कर रहे हैं अगुस्ता VVIP हेलिकॉप्टर खरीद की, जो एक बहुत लंबी प्रक्रिया के दौरान इसकी खरीद का सौदा हुआ था और 2013-2014 के दौरान ये जो 3,500 करोड़ रुपए की जो पूरी खरीद थी, उसमें बड़े पैमाने पर रिश्वत देने का मामला सामने आया था और ठीक उसी समय इस कंपनी में रोक लगी थी, इसे ब्लैकलिस्ट किया गया था। और अब आप देखिए कि उसकी जांच चल रही है, लेकिन वहां पर मोदी सरकार सीधे सीधे यह ब्लैकलिस्ट होना, यह जो प्रतिबंध है, इसे हटा देती है। यानी अब भारत सरकार इस कंपनी के साथ, इस फर्म के साथ डील कर सकती है। इसे सौदा करने की आगे की तमाम जो सौदे चल रहे हैं, जिन पे बातचीत चल रही है, उस पर डील करने की छूट मिल जाती है। ठीक इसी समय बहुत दिलचस्प घटनाक्रम एक और हुआ है, उसका भी रिश्ता सीधा सीधा डिफेंस डील से, डिफेंस सौदे से है। यह रफ़ाल का मामला है। रफ़ाल भारतीयों के लिए अभी भी ताज़ा है और ऐसा लगता है कि मोदी सरकार का पीछा रफ़ाल सौदा छोड़ नहीं रहा है। दासो एविएशन ने फर्जी बिल के जरिए बिचौलियों को जो रिश्वत दी, इसका खुलासा किया फ्रांसीसी वेबसाइट, जो इन्वेस्टिगेटिव वेबसाइट है मीडियापार्ट ने, और उसके हिसाब से सीबीआई को, देश की सीबीआई को, देश की ईडी को इस बारे में जानकारी थी। 11 अक्टूबर 2018 को मॉरिशस के जो अटॉर्नी जनरल हैं उनके दफ्तर से जो दस्तावेज मिले उसमें इन फर्जी बिलों का जिक्र है। मीडियापार्ट एक ऐसी इन्वेस्टिगेटिव वेबसाइट है जो लंबे समय से कम से कम रफ़ाल सौदे में जिस तरह से गड़बड़ियां हुई हैं उन्हें सिर्फ अपने ही देश नहीं पूरी दुनिया के सामने रख रही है। अब दिलचस्प बात यहां पर यह है कि इस इन्वेस्टिगेटिव जर्नलिस्ट ने सामने रखा है कि जो sushen gupta हैं उन्हें 2007 से 2012 के बीच 7.5 मिलियन यूरो यानी 65 करोड़ रुपए की रिश्वत दी गई और देश की सीबीआई और ईडी के पास इसकी जानकारी थी। हम अपने दर्शकों को याद दिलाना चाहेंगे कि rafael सौदा 2007 और 2021 में दासो का जो टेंडर था, दासो ने वह टेंडर जीता था और 2015 में एकाएक मोदी सरकार ने, खुद मोदी फ्रांस गए और वहां पर उन्होंने नए सिरे से रफ़ाल समझौता किया। जो पुराना समझौता था उसे रद्द करते हुए नए सिरे से समझौता किया, जिससे HAL बाहर हो गया था और अनिल अंबानी अंदर आ गए थे।
पहले करीब 128 रफ़ाल फाइटर जेट भारत खरीद रहा था, जो लड़ाकू विमान थे उसकी खरीद हो रही थी, और बाद में मोदी सरकार ने जो समझौता किया उससे 36 तैयार rafael खरीदने की बात हुई थी। तब से लेकर अभी तक उस समय भी बहुत बड़े पैमाने पर यह बात हुई थी कि जिस तरह से मोदी सरकार और खुद प्रधानमंत्री narendra modi फ्रांस गए, वहां पर मिले प्रधानमंत्री से, वहां पर डील की, उसके पीछे कहानी कुछ और हो सकती है। लंबे समय तक इस पर जांच होती रही, बात करते रहे तमाम लोग, पत्रकारों ने तमाम खोजी रिपोर्टें देश और दुनिया के सामने रखी। ऐसे ही एक पत्रकार से हम बात करने जा रहे हैं, paranjoy guha thakurta से, जिन्होंने रफ़ाल समझौते पर उस समय जो तमाम गड़बड़ियां हुई उस पर सवाल उठाए थे। आइए देखते हैं कि अभी जो खुलासा हुआ है उसे कैसे देखते हैं paranjoy guha thakurta.
ये फ्रांस का जो न्यूज पोर्टल है मीडियापार्ट, आज नहीं कुछ महीनों से लगातार एक के बाद एक उनका जो खोजी पत्रकार है फिलिपीन करके, एक के बाद एक खबर दे रहे हैं। पहले उन्होंने बताया कि जिस तरह से कुछ लोग कोशिश कर रहे हैं कि इसमें कुछ गड़बड़ है ही नहीं, ये ठीक नहीं। और उन्होंने कहा कि भारतवर्ष का एक आर्म्स डीलर sushen gupta, एक तरह से वो दलाल है, वो आज नहीं बहुत साल से डेसॉल के साथ संपर्क है और ये सारी जानकारी हमारे देश के enforcement directorate, CBI, central bureau of investigation, इनके पास है। और यही sushen gupta का कंपनी अगस्ता वेस्टलैंड का एक घोटाला हुई थी कि हम लोग हेलिकॉप्टर खरीदे थे VVIPs, very very important persons के लिए, उस घोटाले के साथ भी ये उनका हाथ है। मीडियापार्ट ने कहा ये जितने सारे इनवॉइस वो दिखा रहे हैं ये फर्जी है। जिस तरह से फ्रांस का डेसॉल कंपनी, sushen gupta का कंपनी में ये सारे पैसा दिखा रहे दे रहे 65 करोड़ के आसपास, ये 2002 और 2006 के बीच, मगर इसमें राजनीति आ जाता है। देखिए, अगस्ता वेस्टलैंड केस में भारतीय जनता पार्टी का सरकार, narendra modi का सरकार बार बार इसके ऊपर जांच चला रहे, क्योंकि वो संदेह कर रहे कि ये अगस्ता वेस्टलैंड डील में कोई कांग्रेस लोगों का कोई हाथ, ये अभी तक कुछ सबूत नहीं आया है। कुछ लोगों को जेल के अंदर भी डाल दिया, मगर जो अदालत में कभी कुछ नहीं, पक्का नहीं हुआ। मगर साथ साथ आप देखिए, controller and auditor general, supreme court ने एक तरह से rafael घोटाला का भी क्लीन चिट दे दिया, मगर उसके कोर्ट के जजमेंट में इतना सारे प्रश्न है, इसका सारा जवाब अभी तक नहीं मिला लोगों को। ये राजनीति आ गया क्योंकि भारतीय जनता पार्टी कह रहे हैं कि ये सारे 2002 और 2006 उस समय यूपीए का सरकार चल रहे थे, उस समय मनमोहन सिंह जी का सरकार थे। बात यह है कि जब 10 अप्रैल 2015 में भारतवर्ष का प्रधानमंत्री narendra modi फ्रांस जाके घोषणा किया कि हम 36 rafael लड़ाकू विमान खरीद रहे हैं, उस लगभग आपका 59,000 करोड़ का पूरा, सिर्फ लड़ाकू विमान नहीं, उसके साथ बहुत सारे मिसाइल्स वगैरह वगैरह बहुत कुछ आता है।
वगैरह तो हाँ पूरी की तरह से तैयार।
मगर साथ साथ क्या हुआ ना, एक पुराना हमारे एक डील था HAL, एक सरकारी संस्था हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, इनके साथ एक 126 ये rafael लड़ाकू विमान बनाने का बात था, वो सारे जो समझौता है वो खत्म हो गया। उसके कुछ दिन पहले लोग कहते थे नहीं नहीं सब ठीक है, अभी अभी हो जाएगा, मगर वो खत्म कर दिया। तो इसमें बहुत सारे प्रश्न चिन्ह है। और ये सारे जो पैसा जिसको मीडिया पार्ट दिया, ये हाँ ये यूपीए के समय गया, मगर ये जो डील, ये जो समझौता हुआ, ये तो narendra modi जी ने किया। और ये जो मीडिया पार्ट कह रहा है कि ये सारे जो सबूत है अक्टूबर 2016 में सीबीआई ईडी के पास पहुंचे, मगर वो कुछ नहीं कर रहे, एकदम चुपचाप बैठे हैं। सवाल यही है, आप क्यों नहीं कर रहे? आप साथ साथ ये अगस्टा वेस्टलैंड डील में जांच कर रहे हैं, मगर यहाँ पे rafael में क्यों आपने बंद कर दिया काम? तो देखिए ये सारे पूरा जो कांड है इसके विषय बहुत सारे प्रश्न हैं। ठीक है, कांग्रेस ने 2019 लोकसभा
चुनाव का।
चुनाव का पहले कहा था चौकीदार चोर है, और फिर उसके बाद मोदी जी ने कहा और मोदी जी का सरकार ने कहा ना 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 मैं भी चौकीदार हूं, एक राजनीतिक मुद्दा बन गया। मगर इस विषय के ऊपर मैं और रवि नायर एक किताब हम लोग निकाल रहे हैं, हमने बारीकी से देखा, बहुत सारे प्रश्न हैं, बहुत सारे प्रश्न चिन्ह हैं जिसका जवाब लोगों को अभी तक नहीं मिला। और आज जो मीडिया पार्ट का जो रिपोर्ट्स आए हैं यही बोल रहे हैं कि बहुत कुछ बहुत कुछ सूचना है हमारे देश के जो जांच करते हैं, हमारे देश का जो अलग अलग अधिकारी के पास, मगर एकदम वो कुछ नहीं कर रहे। आप अनिल अंबानी का कंपनी का नाम तो भूल ही जाइए। फ्रांस में जो जांच चल रहे हैं वहां के सरकार वो भी भूल जाइए। हमारे देश में अगर sushen gupta उनका जो कंपनी है वो कुछ गलती किया या कुछ हमारे देश का जो FEMA, foreign exchange management act, PMLA, prevention of money laundering act, ये दोनों कानून का अगर कुछ उल्लंघन हुआ, आप जांच कीजिए।
केस बनना चाहिए, जांच होनी
आपका जो राजनीतिक जो आपके खिलाफ है, जो आप विरोध कर रहे हैं उनके खिलाफ तो आप कर रहे हैं, जैसे NewsClick के खिलाफ ईडी ने जांच कर रहे हैं, आप sushen gupta के खिलाफ जांच करने के लिए तैयार नहीं है, क्यों? यही सवाल मीडियापार्ट का लेख में आ।
देश में किस तरह से नियम कायदे कानून धता बताए जा रहे हैं, उन्हें दरकिनार किया जा रहा है, इसकी ताज़ा मिसाल हमें tripura में दिखाई दे रही है, हमें kashmir में दिखाई दे रही है, हमें उत्तर प्रदेश के lakhimpur खीरी में दिखाई दे रही है। अब आप देखिए उत्तर प्रदेश के lakhimpur खीरी में दिन दहाड़े सबके सामने किस तरह से भाजपा के केंद्रीय गृह राज्य मंत्री अजय मिश्रा के बेटे आशीष मिश्रा अपनी एसयूवी कार से 4 किसानों और एक पत्रकारों को रौंद डालते हैं, सबकी मौत हो जाती है। और इसके बाद जिस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार कटघरे में आती है, वह कटघरे में इसलिए आती है कि वह नियम कायदे कानून के हिसाब से जो जांच होनी चाहिए उसे सिरे से दरकिनार कर देती है। supreme court को इसमें दखल देना पड़ता है। supreme court इस बात से बहुत सख्त नाराजगी जता रहा है कि उत्तर प्रदेश सरकार इस मामले में सही ढंग से काम नहीं कर रही। उसे यहां तक कहना पड़ता है कि वह किसी दूसरे हाई कोर्ट के जज से इसकी जांच कराएगी, क्योंकि जिस तरह से उत्तर प्रदेश सरकार इस पूरे मामले को रफा दफा कर रही है वह कानून व्यवस्था के लिए गंभीर चुनौती है, यहां तक कि लोकतंत्र के लिए गंभीर चुनौती है। उधर tripura में मुसलमानों के खिलाफ जो सुनियोजित हिंसा का दौर चला, जो पूरी अराजकता रही, मुसलमान घरों को निशाने पे लेते हुए, मस्जिदों को ध्वस्त करते हुए, एक पूरा अंधा दौर चलता रहा tripura में। इसकी जांच के लिए supreme court के जो 4 वकील गए, उनके खिलाफ जो खौफनाक कानून है यूएपीए, गैर कानूनी गतिविधि रोकथाम अधिनियम लगाया गया, और सिर्फ उन्हीं पर नहीं, तकरीबन 100 से अधिक लोगों पर, जिनमें पत्रकारों की भी बहुत लंबी लिस्ट है, जो वहां गए नहीं, जिन्होंने tripura में जो हो रहा था उसके साथ खड़े होने का साहस दिखाया, जिन्होंने साधारण से ट्वीट किए tripura बर्निंग, सिर्फ इस ट्वीट को करने पर लोगों के ऊपर यूएपीए जैसा खौफनाक कानून लगाया गया। जिस तरह से यूएपीए लगाया गया, इसका बड़े पैमाने पर तगड़ा विरोध हो रहा है और यह विरोध बहुत जरूरी है, क्योंकि एक बात बहुत साफ है कि tripura में जो हुआ, जो हिंसा करने वाले थे, जो देश के कानून की धज्जियां उड़ाने वाले थे, उनके खिलाफ सरकार काम करने के बजाय वही नागरिक जो चाहते थे कि tripura में अमन चैन हो या जो हो रहा है वह सच देश और दुनिया के सामने आए, जो हमारा बुनियादी लोकतांत्रिक अधिकार है उसका जो लोग पालन कर रहे थे उन्हें निशाने पर लिया गया। इसमें NewsClick के एक युवा पत्रकार को भी निशाने पे लिया गया, shyam meera singh, उन्होंने भी ट्वीट किया सिर्फ tripura बर्निंग। और आप देखिए कि 102 से अधिक लोगों की जो लिस्ट है, जिसमें तमाम वेबसाइट्स हैं, उनको भी यूएपीए के तहत उनके ऊपर मुकदमा डालने की तैयारी tripura सरकार ने की, जिसका बड़े पैमाने पे विरोध हुआ। एडिटर्स गिल्ड ने भी विरोध किया है, लेकिन अभी तक इस मामले में tripura सरकार कहीं से भी कोई पीछे कदम हटाते हुए नहीं दिखाई दे रही। tripura में जिस तरह से हिंसा हुई और हिंसा के बाद यूएपीए लगाया गया, इस पर हमने बात की वरिष्ठ अधिवक्ता prashant bhushan से। आइए देखते हैं कि prashant bhushan जो बहुत मुखर हैं इसे लेकर इस पूरे घटनाक्रम को कैसे देखते हैं। आपका NewsClick में स्वागत है। हम आपसे ये जानना चाहते हैं कि tripura में हुई हिंसा और उसके बाद उस हिंसा की पड़ताल करने गए लोग या उसके विरोध में जो लोग खड़े थे, जो लोग आवाज उठा रहे थे, उनके ऊपर यूएपीए, इस पूरे घटनाक्रम को आप कैसे देख रहे हैं और क्या ये अब भारत का नया नॉर्मल हो गया है?
नहीं, ये <clears throat> देखिए, जिस तरह से जो tripura में जो कुछ हुआ है वो तो आदित्यनाथ के राज से भी बदतर है। यानी कि ये विप्लव देव जो वहाँ के मुख्यमंत्री हैं tripura के, वो तो आदित्यनाथ से भी दो कदम आगे हैं इस तरह की गुंडागर्दी करवाने में, पुलिस के द्वारा अत्याचार करवाने में। पहले तो आपने <laughs> मतलब बिल्कुल सरकार की शह पर ये कम्युनल वायलेंस वहाँ जो हुआ है, बिल्कुल गुंडागर्दी मुसलमानों के खिलाफ, और पूरा सरकार की शह पर, जिसमें कि पुलिस वगैरह को बोल दिया गया था कि तुम कुछ मत करो, और गुंडों को पूरी खुली छूट दी गई। <clears throat> और उसके बाद जो सिविल राइट्स या ह्यूमन राइट्स की जो टीमें वहाँ फैक्ट फाइंडिंग के लिए गई और उन्होंने रिपोर्ट दी किस तरह की गुंडागर्दी हुई, उस पर आप कहते हैं कि ये काम करना ये अनलॉफुल एक्टिविटी है, टेररिस्ट एक्टिविटी है, यूएपीए में आपको बुक किया जाएगा। जो लोग उसके बारे में ट्वीट करते हैं उस रिपोर्ट के बारे में या tripura के बारे में, या कह देते हैं कि tripura is burning, उनके खिलाफ भी यूएपीए लगाया जाएगा। तो ये दो चीज दर्शाता है। पहली बात तो कि अब कई राज्य सरकारें, खासकर भाजपा की राज्य सरकारें ऐसी हो गई हैं कि जिन्होंने बिल्कुल गुंडागर्दी, मार पीट, मार काट, वायलेंस को खुली छूट दे रखी है, सो लॉन्ग एज मुसलमानों के खिलाफ करी जाती है। और दूसरा ये कि अगर कोई उसके खिलाफ बोलता है तो उसका मुंह बंद करने के लिए उनके खिलाफ सेडिशन का केस या यूएपीए का तो सेडिशन का भी बहुत मिसयूज हो रहा है, यूएपीए का भी बहुत मिसयूज हो रहा है। इसके मतलब <clears throat> कई ऐसे राज्य हो गए हैं जहां पर अब कानून का राज अब चलता ही नहीं, जहां पर बस जो सत्ता में है उनकी गुंडागर्दी ही चल रही। supreme court को बहुत सारी चीजों में हस्तक्षेप करना चाहिए, supreme court को क्या हाई कोर्ट को भी, लेकिन हर बार वो सुओ मोटो नहीं ले पाते। तो अगर कोई जना पिटिशन फाइल करे, और हम लोग एक पिटिशन फाइल कर रहे हैं दोनों चीजों के ऊपर, एक तो ये कि इन लोगों के खिलाफ जो यूएपीए का केस बनाया गया ये खारिज किया जाए, ये मिसयूज है, और यूएपीए को ही के ही कुछ प्रोविजंस हम लोग चैलेंज कर रहे हैं, जैसे बेल का जो प्रोविजन है या अनलॉफुल एक्टिविटीज की डेफिनेशन जो है बहुत वाइड है। उसी तरह से कि जो वहाँ पर ये कम्युनल हिंसा हुई उसकी एक प्रॉपर जांच हो, और जिन लोगों के घर और दुकानें वगैरह जलाई हैं उनको उसका खामियाजा दिया जाए, और जो लोग रिस्पॉन्सिबल हैं उनको अकाउंटेबल ठहराया जाए, खासकर जो पुलिस मशीनरी है जो इसमें नाकाम रही।
दोस्तों, जिस तरह से नफरत का माहौल पूरे देश में बनाया जा रहा है, इसकी पूरी की पूरी तैयारी हो रही है, वह निश्चित तौर पर देश के लोकतंत्र के लिए खतरनाक है, हमारे आपके लिए खतरनाक है, आने वाली पीढ़ी के लिए खतरनाक है, क्योंकि नफरत सिर्फ नफरत ही देती है। उस नफरत से न देश का विकास हो सकता है, न हमारा और आपका विकास हो सकता है। और निश्चित तौर पे देश और दुनिया के सामने हमारी छवि और धूमिल होती है।
इसलिए बेहद ज़रूरी है कि ये जो नफरत के एजेंट हैं, जिस तरह से नफरत का प्रचार प्रसार है और ऐसा लग रहा है कि आने वाले दिनों में यह और बढ़ेगा, इसे रोकने के लिए आप और हम मिलकर सवाल उठाएं और नफरत को अपने आसपास फैलने ना दें। शुक्रिया।